अच्छी ख्लास में हमने क्या करना है, आशी ख्लास में हमने बात करना है canvas करना और त्युक्त बारी ऐसको फिर हमने क्या गरना यहाब अपन कॉन से पांस तारीक है तो सबसे पहले हम इसको definition के थुरू study करना फिर हमने mapping form के थुरू study करना फिर हमने derivative की थुरू फिर हमने graphically को study करना फिर हमने algebraic लिया नहीं जो है हमने जो 11 function को पास तरीके से study करना ठीक है पास तरीके से study करना चलिए हम लोग क्या करते है वन बाई वन जो है कि इसको भी करते है शबसे पर लूग देष्ट का डफिनस लिखेंगे फिर इसको में वेटिवाटी फरॉम पर चेक करेंगे फिर ग्राफिक ली और फाइनली हम लोग जुह ऐलजेवरीक लिस्कों मुग पढ़ेंगे ठीके तो देखिए इसको मैं देखते हैं हम लोग ठीक है, if every element of range has a distinct preimage in a domain, ठीक है, अब यहाँ पर दो-तिन words है, परले वो words जो है अच्छी तरिकाइस से ख्लियर होने चाहिए, ठीक है, अब यहाँ पर कॉन कॉन से words है, तो सब्सक्राइश परले, यहाँ पर एक word आरा, आपका домain, है की नहीं, तो simple तरिकाइसाब समझ लो, कि जो set A होता है, यह set A है अपका यह आपका janage set A लिखा हुआ है इसा को बोलते है domain, ठिके, अच्छा, अब देखो धियान से Jja set B होता है, है कि ní, set A को बोलते है domain, set B को बोलते है code domain, यह तो अच्छे तरफे से आपको पता होगा, ठिके? अब देखो range क्या होता है ठीक है तो range जो है simple तरही सके देखा जाए तो set B के वैसे element है कि ने range हमने समझने की range क्या होता है तो set B के वैसे element जो set A से related है, उसको हम लों क्या बोलते हैं? range बोलते हैं, ठीक है? उसको हम लों क्या बोलते हैं? range, यह range को आप image ही बोल सकते हो, ठीक है? अच्छा, ध्यान समझेगा, और pre-image क्या होता है, तो फ्री-image का भी concept हम लों समझ लेते हैं, ठीक है? समझेगा प्री इमेज का मतलब क्या हो रहा है कि पहले का इमेज है कि नहीं पहले का इमेज तो सोचने वाली बात क्या है कि सबसे पहले आपको ए मिला होगा एक बादना आपको वन मिला है कि नहीं सबसे पहले आपके पास तो एविलेवल था अब ए में कुछ ना कुछ आपन इमेज है 2 तो simple सी बात है ठीक है pre image यानि simple तरीक से बो सकते हो कि set a का वैसा element set a का वैसा element set B से related है वह ओगे आपका pre Maj और जिस्से related है की निए जिससे related है उसको बॉलेंगे image ठीक है जिससे related है उसको क्या बोलेंगे image भोलेंगे ठीक है फिर से definition पर आते हैं प्री इमेज होगा है कि नी जो भी इमेज है आप पे है कि नी इमेज का अगर यूनिक प्री इमेज होगा सिंपल तरी के समझेगा जो इमेज है आपका अगर यूनिक प्री इमेज होगा या इसको आप ऐसा समझो प्री इमेज का अगर यूनिक इमेज होगा तो उस तरह का ज से कि different element of state है कि different element of state a have different images in B different element of state a यानि state a के जितने भी different elements है उनकी जो उनका जो image होगा वो different image होगा किसमें set B में अच्छा ध्यान समझज़ेगा image और pre image समझना बहुत important है देखो और जो इमेज है वह से हुगा जो आपका इमेज है उसका उनीख क्या होगा इमेज हो गात उत तरहला के फांसंद क्या बोलेंगे वन वन फंशन या सुम लोग इंजक्टिव फंशन बोलते हैं यह तो हो गया डैफिनिसन के थ्रूँ ठीक है अब इसको मैपिंग मेपिंग फॉर्म के समझते हैं ठीक है देखो ध्यान से हमारा हो गया से यह वह गया से भी सेट भी हमने यहाप चार लिये हुए हैं ठीक है 시는हाइ है कि आगर एक से एक का रिलेशन है ज Zhu यहां से एक से और पारलियस्थि तो इस थारह के जुटारें को किया बोलेगा तो ऑथılar डूंष् फॉन सबस्ट केुटन अगर आपका कोई भी element जो है repeat नहीं कर नहीं first element repeat कर रहा है नहीं second element repeat करता है तो उस तरह का function होता है उस तरह का function को क्या बोलते है 11 function ठीक है अगर आप इसको क्या करते हो अगर इसका ordered pair के form पे लिखते हो तो अगर इसका यहां अगर आपका कोई ना आपका जो है आपको पता होगा कि यह 1 वाला जो होता मुझा बोलते हैं और जो सेकेंड वाला होता उसको अगर कुछ भी repeat नहीं कर रहा है तो समझ लीजे कि वो जो function होगा उस function को आपको जो हर एक इमेज का हर एक इमेज का एक यूनिक प्री इमेज होगा या हर एक pre-image का, अगर एक unique image होगा, तो इसको क्या बोलेंगे, one one function बोलेंगे, है के नि, या इसको आप ऐसे बोलो, सेट A के जितने भी elements है, अगर वो unique elements से, सेट B के unique elements से related है, यानि दोनों के unique unique होने चाहिए, है के नि, दोनों जो होने चाहिए, सेट A, सेट B के, दोनों अगर जो है यूरी यूरी सबस्ट क्या है रिलेक्टेड है तो उसको उसको भी बोलेंगे one-one function ठीक है mapping form पर दिखा जाए तो ध्यान से समझेगा one-one का relation है है किन ध्यान से one-one का relation है तो इस तरह का function होता है उसको उसको क्या बोलते है one-one function ठीक है या अगर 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 आपका नहीं करना चाहिए तो या तो डोमेन मिलेगा या तो रेंज मिलेगा है कि नहीं अगर आपका फ़र्ष्ट एलमेंट कर गया तो फंसन तो है नहीं वह है कि नहीं तो सिंपल सकते कि नो अधिके सेकेंड अलeमेंट गे रिपिट एट अगर वह रिपिट नहीं कर रहा है तो समझ लिजे कि कौन सा फंसन आपका वह तो आपका 1 1 function है है तो हमने क्या करना दो तरीवेटिव के थ्रू हमनों समझते हैं तो आप सबसेरा क्या करते हैं सबसेगे सबसेटाइब कह यहां हमारे पास है न क्छ भी ऐन गिवन है तो उस function का हमने क्या करना सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं लेट हमारे पास कोई function है कि लेट f of x एक function ले लिए अब हमने क्या करना है इसका हमने जो है derivative calculate करना है यानि हमने जो इसका f dash x calculate करना है ठीक है f dash x हमने क्या क्या करना है calculate करना तो f dash x calculate करोगे देन यूगे ठीक स्क्वेर ठीक है अच्छा अब clearly आप देख रहे हो यह जो 3 x square है आपका या तो greater and equal to क्या आएगा 0 है की ने तो clearly इसका जो आपका जो f dash x आया है है की ने इसका sign नहीं change होने वाल है इसका साइन है do not changes do not change कि इसका साइन वो आपका चेंजे नहीं करेगा जने सी कहने सी बात है अगर आपने क्या करना है कोई function आपको दिया हुए है आपने क्या करना उसका f dash x का लिएक कर लेना है और f dash x statistics करके देखना है क्या उसका साइन चेंज कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो अगर उसका साइन से if f dash x does not change its sign अगर f dash x जो है यानि उसका derivative आप calculate करो derivative calculate करने के पाद देखो कि क्या उसका derivative है उसका sign change हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो समझ देज़े कि वह कौन सा function आपका वो जो है आपका one one function है यानि clearly यह जो function है आपका x q जो है यह कौन सा function आपका one one function है ठीक है अच्छा यह तो हो गई बात third method की यानि हम लोग derivative वाली बात कर लिए हैं अब बात करना आपने fourth method की ठीक है अब ध्यान समझेगा fourth method क्या बोल रहा है ठीक है अब देखिए fourth method को ठीक है जो fourth method है इसको हमने अलग सा नाम दिया गया इसको जिसको बोलते है horizontal line test ठीक है horizontal line test ठीक हमने vertical line test के बारे में जानते हैं हम लोग पढ़े हुए ठीक है तो यह जो है है आपका horizontal line test ठीक है तो अगर आपके पास क्या है कोई वी कर्व दिया हुआ है कोई भी आपके पास kiya है करव है ठीक है suppose है करना क्या है is तॉ आपने करना क्या है एक simple product है ऐनए पने क्या करना है एक horizontal line डौ करना है अगर वो जो line है किवल एक vê- jaillıal इंट σक्वा बढ़ा जो भी लाइन आपने ड्रोड करा ठेक एक सिंपल से आपको कोई कर्ण वजिया हुआ है की नहीं आपके पास कि और युद आपने क्या रहा है एक सिंपल से उसके एक से एक से प्वारल एक यह लाइन ड्रो कर दिया अगर वो जो है आपका लाइन के वल एक पॉइंट पर अगर इंट्रसेक्ट करता है तो समझ लेना है कि वह जो है आपका कौन सा पोलते हैं यह आपका सही कोई भी कर्व आपको दिया आपके पास जो है आपको पता करना कि 11 पर सिंपल सी बात है आपने एक लाइन कर लेना है अगर वह जो लाइन है आपका लेकिन कौन सा लाइन होरिजेंटल लाइन यानि विभी आपके एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है तो तो इस बेसिस पर हम लोग बोल सकते हैं कि जितने भी आपके या इंघ्रिकलीघ्जिट्टींग इंटिर सर्वाइब क्यों कि अगर हम लोग करते हैं करते हैं एक कि पॉइंट पर करेगा इंटरसेक्ट करेगा तो जितने भी आपके इंकरजिंग फंसन आपके कौन से फंसन हो ऊंगे one function होंगे हमने definition के थुरूद देख लिया mapping के थुरूद देख लिया derivative के थुरूद देख लिया graphically देख लिया अब बात आती है algebraic लिखी ठीक है यानि आपका fifth method है यानि algebraic ही हम लोग कैसे पता करेंगे कि कोई भी जो function है आपका फंसन है की नहीं है तो इसका simple सा logic है ठीक है तो if f of x1 is equal to f of x2 घ्यान समझेगा if f of x1 is equal to f of x2 implies that x1 is equal to x2 है की नहीं देर हम लोग बोल सकते कि वो function है आपका ठीक है वो जो function है आपका वो कौन सा function है वन वन फंसन है ठीक है वो एक example लिया हुआ था कि like f of x is equal to था आपके पास xq ठीक है अच्छा तो इसको तो हमने यह देख लिया करके इसको जो है हमने graphically करके भी हमने उसको देख सकते हैं है की नहीं ग्राफ कैसे ड्रॉ करोगे आप पता भी होगा इसका graph कैसे ड्रॉ करोगे आप है की नहीं तो इसका graph ड्रॉ कर लो आपने क्या करना एक line ड्रॉ कर देना है किसके parallel x-axis के parallel अगर यह एक point पर कर रहा है तो clearly यह आपका one one function है ठीक है इसका डेरिवेटिव क्यल्कुलेट कर लो है कि निए इसका आप f-x calculate कर लो तो f-x calculate करोगे तो इसका साइन चेंज नहीं करेगा जब साइन चेंज नहीं करेगा तो समझ लो कि one one function है लेकिन हमने जो है इसको algebraically proof करना है कि यह जो है आपका one one function है कि नहीं है ठीक है चलिए तो simple logic है if f of x1 is equal to f of x2 if f of x1 is equal to f of x2 implies that x1 is equal to x2 ठीक है तो हमने यहाँ पर function जो लिया हुआ था that is f of x is equal to xq लिया हुआ था ठीक है ध्यान समझेगा तो let f of x1 is equal to f of x2 है कि नहीं यानि x1 का whole q is equal to x2 का क्या हो गया whole q हो गया है कि नहीं तो इसको ऐसे लिख सकते है x1 का whole q minus x2 का क्या होगा whole q is equal to क्या हो गया आपका 0 है कि नहीं यह देखो ध्यान से aq minus b का form पर चला गया इसको ऐसे लिख सकते है a minus b है कि नहीं यह हो गया आपका a square plus a b और plus हो गया आपका b square है कि नहीं इसको आप उधर 0 उधर उसको divide में जाएगा तो 0 हो जाएगा तो क्या बच्छा आपके पास x1 minus x2 is equal to क्या आगया 0 यानि सिंपल तरह से बोलो आप तो x1 is equal to क्या आगया एक्सटू अगया तो सबसे पहला जो तरीका था definition के तुरू तो definition हमने सीख लिया है कि नी definition के तुरू क्या था कि अगर आपका ठीक है अगर जो है मतलब distinct image या unique image का अगर unique pre-image होगा या unique pre-image का अगर unique image होगा तो बोलेंगे भाई वह one one function है mapping के तुरू भी आप देख सकते हो है कि नी mapping के अगर उसका sign change नहीं कर रहा है तो समझ लीजिए कि वह आपका one one function है ठीक है और graphically graphically that is graphically कौन सा था आपका वर्ट सॉरी horizontal line test यानि HLT को बोलते हैं आपने करना कुछ नहीं कोई भी curve दिया हुआ है आपने एक line draw कर लेना किसके parallel x-axis के parallel एक line draw कर लूआ अगर वह जो line है एक point पर है ना एक point पर अगर intersect कर रहा है तो समझ लीजिए कि वह वन-वन पन सन है ठीक है आच आपको बता है कि strictly increasing function का मतलब क्या होता है वैसा function जो है जो लगतार increase कर रहा है हई कि निस तरह को फंसन होता है इसको बहुतता है इस ट्रेक्ले इंक्रिजिंग फंसन तो आपने क्या करने एक लाइन ड्रो कर देना है ठीक है तो हम लोग पता कर सकते कि नहीं है ठीक है अलजबरिकली सिंपल सा लॉजीक एक if f of x1 is equal to f of x2 implies that x1 is equal to x2 देंकि सबका लॉजिक होई है सबका लॉजिक सिंपल सा अगर देखा जाए पांस तरीके समने किया लेकिन पांचों का लॉजिक सेम है आपका अब लॉजिक कि है आपका कि वही यूनिक इमेज का यूनिक इमेज का यूनिक प्री इमेज होना तो इस तरह के जो फंसन होता है उसको क्या बोलते है वन वन फंसन अब हम लोग अगले क्लास में जो है मेनी वन फंसन के बारे में बात करेंगे ठीक है